Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं या पुराने क्रिएटर हैं लेकिन आपको अभी तक YouTube चैनल के ऊपर create a post का ऑप्शन नहीं मिला है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इस तरह का create a post का ऑप्शन आपको अभी तक अपने YouTube चैनल पे नहीं मिला है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से आपके चैनल के ऊपर create a post का जो ऑप्शन है उसे इनेबल कर सकते हैं और इसके लिए क्या-क्या क्राइटेरिया हैं यूट्यूब के, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मतलब आपको कौन-कौन सी चीज़ें फुलफिल करनी है जिसके बाद आपको इस create a post का जो ऑप्शन है वो इनेबल होगा आपके चैनल के ऊपर। तो वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि create a post का जो ऑप्शन है और कम्युनिटी टैब, ये दोनों एक ही चीज़ होती हैं, दोनों सेम सेम हैं, इसमें आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। और जो यूट्यूब का क्राइटेरिया है वो है 500 सब्सक्राइबर का, मतलब आपके चैनल के ऊपर 500 सब्सक्राइबर होने चाहिए, तभी उसके बाद ही आपके चैनल के ऊपर create a post का जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाता है और उसे ही हम कम्युनिटी टैब भी कहते हैं। तो वो कम्युनिटी टैब तभी इनेबल होगा जब आपके चैनल के ऊपर 500 सब्सक्राइबर होंगे। लेकिन 500 सब्सक्राइबर होने के बाद भी अगर अब भी आपके चैनल के ऊपर create a post का ऑप्शन इनेबल नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, कैसे उसे इनेबल करना है, उसके लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें सबसे पहले अपने यूट्यूब की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से यूट्यूब की एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। यूट्यूब की एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सेंटर में नीचे ही प्लस का एक आइकन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन आते हैं आपके सामने, create a short, upload a video, go live और create a post. ये create a post का ऑप्शन मुझे मिला हुआ है और इसको कैसे इनेबल करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा अगर आपको अभी तक ये create a post का ऑप्शन नहीं मिला, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए। इसके बाद आपको ये कैसे इनेबल करना है उसके लिए सबसे पहले आपको एक कंडीशन है कि आपके चैनल के ऊपर 500 सब्सक्राइबर होने चाहिए, उसके बाद ही ये आपको मिलेगा। और अगर फिर भी नहीं मिला है तो कैसे मिलेगा वो मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो आपको ऊपर अपनी जो भी आपका जो ये चैनल है उसका आइकन है टॉप राइट कॉर्नर में, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको your channel के अंदर आना है।
तो मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे दिखता है, पहले ये बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पे फोर्थ नंबर पे कम्युनिटी का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। तो ये कम्युनिटी टैब ही होता है जिसे हम create a post कहते हैं। दोनों सेम थिंग है, आपको कंफ्यूज नहीं होना, एक ही चीज़ है दोनों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ पोस्ट डाले हुए हैं। तो यहाँ से भी हम सिंपल क्लिक करेंगे इसके ऊपर और यहाँ से हम पोस्ट, वही पोस्ट वाला ऑप्शन यहाँ से भी आ जाता है। कैंसिल कर देता हूँ और नीचे प्लस वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ से create a post करेंगे तो वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। तो ये दोनों एक ही चीज़ हैं, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना इनमें। और अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने होम स्क्रीन पे आ जाना है वापस और यहाँ पे थ्री डॉट्स आपको दिखाई देंगे, आपको सिंपल इनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे ऊपर आपको शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको अपने चैनल का यूआरएल कॉपी कर लेना है। वो मैं बताऊंगा उसका आपको क्या करना है। आपको सिंपल कॉपी लिंक पे क्लिक कर लेना है। इस तरीके से ये कॉपी हो गया। अब फिर से आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको हेल्प एंड फीडबैक के ऊपर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेंड फीडबैक वाला एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको YouTube टीम को एक मेल लिखना है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले लिखना है डियर YouTube टीम। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको लिखना है I have completed 500 subscribers on my YouTube channel. फिर आपको यहाँ पे दोबारा से नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है but, but my community tab option is not enable, so please, यहाँ पे आप लिख सकते हैं please resolve this issue as soon as possible. ठीक है, इस तरीके से आपको लिख देना है dear YouTube team, I have completed 500 subscriber on my YouTube channel but my community tab option is not enable, please resolve this issue as soon as possible. और नीचे आपको thank you लिख देना है, thank you YouTube team. और यहाँ पे नीचे आपको माई चैनल लिंक, यहाँ पे चैनल का लिंक डालना है जो हमने कॉपी किया था, उसे यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे इस तरीके से।
और फिर नीचे आपको माई चैनल नेम, यहाँ पे आपको नाम डाल देना है अपने चैनल का। जैसे मैं एग्जांपल के लिए अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से आपको डाल देना है और आपको सिंपल सेंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका जो भी ये मेल है वो यूट्यूब टीम के पास चला जाएगा और आपका जो ये फीचर है कम्युनिटी टैब का जो ऑप्शन है वो अभी तक इनेबल नहीं हुआ है, तो वो बहुत जल्दी आपका इनेबल हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने YouTube channel पे कम्युनिटी टैब या फिर create a post ka option जो है वो इनेबल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने चैनल के ऊपर create a post का जो ऑप्शन है उसे इनेबल करवा सकते हैं, उसे इनेबल कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.